दादाजी, क्या हम ये सारा सामान खरीद लें?
ये सब क्या है साशा?
मैं इसे अपनी संडे वाली पार्टी में पहनूंगी दादाजी।
पर ये कुछ ज्यादा नहीं?
तो क्या हुआ दादाजी, मैं सभी से अलग भी तो दिखूंगी, फिर सभी मेरी तरफ देखेंगे।
ठीक है, मैं ये खरीद दूंगा, पर पहले मैं तुम्हें कहानी सुनाता हूँ।
ये कहानी सुनेंगे।
ये कहानी सुनेंगे।
एक बार की बात है, एक पोल्ट्री फार्म में एक मुर्गा बहुत सी मुर्गियों के साथ रहता था। मुर्गे के पंख रंग बिरंगे थे और खूबसूरत दिखते थे। वो सभी को दिखाकर चिढ़ाता था, यहाँ तक कि किसान को भी वो बहुत पसंद था। पर इसकी वजह से मुर्गा बहुत घमंडी बन गया और वो मुर्गियों को नीचा दिखाने लगा।
मुर्गा जी, हम एक खेल खेल रहे हैं, क्या आप भी खेलेंगे?
जाओ तुम मुर्गियों, तुमने सोचा भी कैसे मैं तुम्हारे साथ खेलूंगा?
क्यों?
देखो तो जरा खुद को, सफेद रंग और इतनी मोटी हो तुम सभी, और मुझे देखो, तुम्हें फर्क नजर नहीं आता?
पर
तुम जैसों के साथ बात करने के अलावा मेरे पास और भी बहुत काम है।
कोई बात नहीं, हम तो बहुत सारी हैं, हम खेल सकते हैं, हमें मुर्गे की कोई जरूरत नहीं।
पर उसे बात करने की अक्ल नहीं।
फिर एक दिन एक चोर फार्म में घुस आया जब किसान सो रहा था।
कितना बढ़िया फार्म है, लगता है आज कुछ अच्छा हाथ लगेगा। <laughs> आहा, मुर्गियां, इनमें से एक या दो को चुरा कर कसाई को बेच सकता हूँ। <laughs> उनके बदले कुछ पैसे तो मिल जाएंगे। <laughs> पर आ, किसे लेकर जाऊं? सब तो एक जैसी हैं। एक मिनट, मुर्गियों को छोड़ो, उस मुर्गे का दाम तो अच्छा मिल जाएगा। <laughs> कितना सुंदर है ये। हाँ, अब तुम बचकर नहीं जा सकते मेरे प्यारे मुर्गे। आ जाओ, मैं तुम्हें असली घर ले चलता हूँ।
पता है हमें किसने बचाया?
किसने?
हमारे बेरंग पंखों ने। अगर हम भी उतने रंग बिरंगे होते तो वो हमें भी कसाई के पास बेच देता।
सही कहा, खास रंग रूप दुआ भी बन सकता है और अभिशाप भी।
अच्छा दिखना बुरी बात नहीं है, पर याद रखना कि दूसरों से अलग दिखना कभी कभी परेशानी बन सकता है।
हाँ साशा, इसलिए मुर्गा बनने की कोशिश मत करो।
<laughs> चलो बच्चों।
एक बार की बात है, एक बहुत ही घमंडी ईगल थी। वो पहाड़ के शिखर पर रहती थी। उसे बहुत घमंड था क्योंकि वो माउंट एवरेस्ट के सबसे ऊंचे सिरे पर रहती थी, दुनिया की सबसे ऊंची चोटी।
माँ, क्या हम कभी यहाँ से नीचे जाएंगे?
हाँ, जब तुम बड़े हो जाओगे तब जाना, पर एक बात याद रखना।
क्या माँ?
मैं बहुत बार नीचे गई हूँ और मुझे बस वहाँ हर तरफ गंदे जानवर और पक्षी दिखते हैं। उनकी हमारे रहन सहन से कोई बराबरी नहीं, तो हम उनसे काफी बड़े हैं। ये हमेशा याद रखना बच्चों।
एक दिन एक महान आदमी माउंट एवरेस्ट पर मेडिटेशन करने आया। वो बिल्कुल ईगल के घोंसले के पास बैठ गया।
ओ नहीं, कितना गंदा आदमी है वो। हमें उससे सावधान रहना होगा।
हर रोज ईगल नीचे जंगल में जाकर अपने परिवार के लिए खाना लेकर आती थी। वो महान आदमी हर रोज ईगल को जाते हुए देखता। एक दिन उस महान आदमी ने ईगल को बुलाया। हो हो ईगल, यहाँ आओ मेरे पास।
क्या मैं?
हाँ, मैं तुम्हें बुला रहा हूँ, यहाँ आओ।
तुम क्या चाहते हो?
मैं तुम्हें रोज देखता हूँ। तुम और मैं, सिर्फ हम दोनों ही इस पहाड़ के शिखर पर हैं। क्यों ना हम दोनों दोस्त बन जाएं?
<laughs>
क्या मैंने कुछ गलत कह दिया?
मैं तुमसे दोस्ती नहीं कर सकती।
क्यों?
क्योंकि तुम गरीब हो और गंदे भी। खुद को देखा भी है तुमने कभी?
तो क्या तुम ऐसा सोचती हो?
वैसे मुझे जाकर अपने बच्चों के लिए खाना लेकर आना है। तुमसे बात करने का वक्त नहीं है मेरे पास।
हे, ये क्या है? मैंने कहा था ना मुझे तुमसे दोस्ती नहीं करनी।
इन बच्चों को भूख लगी थी, मैंने इन्हें अपनी बेरीज दे दी।
इसकी कोई जरूरत नहीं थी। ये बच्चे हमेशा अच्छा जीवन ही जीते हैं। तुम ये नहीं समझोगे।
पर सुनो ईगल, बेशक तुम खुद को सबसे बड़ी पक्षी समझती हो, तुम्हें खाना ढूंढने के लिए जमीन पर ही आना पड़ता है, तो फिर तुम सबसे बड़ी पक्षी कैसे हुई? किसी को घमंड नहीं करना चाहिए। याद रहे, हम उसी के सहारे जिंदा हैं जो हमें धरती देती है, फिर चाहे अमीर हो या गरीब।
आ, मैं मैं समझ गई, मुझे माफ कर दो।
एक था चूहा मोटा, पास था उसके लोटा, लोटे में था पानी, चूहे की थी एक नानी।
साशा, तुम्हारी आवाज बहुत प्यारी है। तुम कल की पार्टी में सभी का मनोरंजन करना।
मैं भी गा सकता हूँ। <laughs> तुम गा सकते हो और मैं उड़ सकती हूँ। <laughs>
शाइनी, तो तुम समझ गए कि माइक को कैसे जोड़ा जाता है। ये तुम्हारा काम होगा।
हाँ पा, मैं माइक और स्पीकर कनेक्ट कर सकता हूँ। बहुत अच्छी बात है, लेकिन थोड़ा सावधान रहना। ओह, फिर ये भयानक शोर। मैं अब इसे सहन नहीं कर सकती। ये अब रोज की समस्या हो गई है। हमें कुछ करना होगा। ओह, कितनी भयानक आवाज है। तुम क्या करोगे? मैं अपने पड़ोसी को ये बोलने जा रहा हूँ कि वो अपना मुंह बंद रखे।
क्या हुआ बच्चों, तुम कौन हो?
सर, हम पड़ोस के घर में रहते हैं।
तुम्हें कभी देखा नहीं, लेकिन तुम क्या चाहते हो?
सर, क्या आप ही अभी गाना गा रहे थे?
आ, क्या तुमने मेरा गाना सुना? क्या आपको नहीं लगता कि मेरे पास एक अद्भुत आवाज है?
तुम क्यों हंस रही हो?
बात यह है सर, आपकी गायकी हमें परेशान करती है।
क्या तुम लोगों को संगीत की कोई कद्र नहीं है? हर कोई मेरी आवाज की तारीफ करता है। तुम नहीं जानते, एक दिन मैं एक महान गायक बनूंगा। अभी तुम यहां से चले जाओ, मुझे अपना रियाज करना है।
वो उसने फिर से गाना शुरू कर दिया। अब हम क्या करें? मैंने माँ और पा को भी बताया, लेकिन वो उनसे बात नहीं करना चाहते। वो कहते हैं कि ऐसा बोलना असभ्य है। लेकिन पा और माँ दोनों अपने ऑफिस में होते हैं, वो ये कैसे समझेंगे? केवल हमें ही उनके भयानक गायन को सुनना पड़ता है, इसलिए कोई भी उन्हें गाना बंद करने के लिए नहीं बोलता। लेकिन उन्होंने हम बच्चों की बात नहीं मानी। हम क्या करें, हम क्या करें? ओह, उस आदमी को बहुत गर्व है और वो सोचता है कि वो सबसे अच्छा गायक है। हाँ, और किसी भी बड़े इंसान ने कभी भी उसकी आवाज नहीं सुनी। तुम क्या सोच रहे हो? अगर हर कोई उसकी आवाज सुन सके तो क्या होगा?
तुम बच्चे फिर से यहां? अब क्या है?
सर, हमें कल के बारे में खेद है। आपकी आवाज सच में अद्भुत है।
खुशी है कि तुम्हें समझ में आ गया। तुम्हें पता है, मेरे करीबी दोस्त मुझसे बोलते हैं कि एक दिन मैं जरूर।
हम जानते हैं श्रीमान, हम जानते हैं, लेकिन हमें लगता है कि आपकी प्रतिभाएं।
क्या मतलब?
केवल हम ही यहाँ आपकी मधुर आवाज सुन सकते हैं। आपको आसपास के सभी लोगों के लिए गाना चाहिए।
अरे हाँ, मुझे भी ऐसा ही लगता है। हर किसी को मेरी प्यारी आवाज सुननी चाहिए, लेकिन मैं ऐसा कैसे करूं?
हमारे पास इसका समाधान है।
क्या सच में?
हमने आपके लिए पहले ही कुछ सोच रखा है, माइक और बूम स्पीकर। कृपया गाएं सर, अब आप सबके लिए गाइए।
ठीक है, अगर आपकी यही मर्जी है तो।
ये कौन सी डरावनी आवाज है?
भागो, बुरी आत्माएं आ गई हैं।
ये सभी मेरी प्रशंसा करने आए होंगे।
आ, कृपया बंद करो, बंद करो।
हम पर दया करो।
क्या? परंतु
<laughs> कृपया कृपया बंद करो। मैं एक अच्छा लड़का बनूंगा, मैं वादा करता हूँ। <laughs>
लेकिन मेरी आवाज बहुत अद्भुत है।
कृपया अपनी अद्भुत आवाज कहीं और ले जाएं।
और यदि तुमने फिर से गाना गाया तो हम तुमको और तुम्हारी भयंकर आवाज को शहर से बाहर फेंक देंगे।
खैर, हमने आपको बताया था।
लेकिन लेकिन मैं सच में बहुत बुरा गाता हूँ।
चिंता मत कीजिए, यदि आप गा नहीं सकते तो क्या हुआ, आपके पास निश्चित रूप से अन्य प्रतिभाएं हैं।
तुम दोनों बहुत अच्छे बच्चे हो। मेरा सच से सामना करवाने के लिए धन्यवाद।
हमें मदद करके खुशी हुई।